पांचक बहुत बार सुना होगा कि पांचक जब भी लगता है तो बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो नहीं करने चाहिए, बहुत अच्छा नहीं माना जाता है पांचक। नमस्कारम, सुस्वागतम, अभिनंदन। मैं आचार्य रोहन चंद्रा एक बार फिर आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत बहुत ठीक होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं नक्षत्रों के ऊपर कि हमारे जीवन में नक्षत्रों का क्या रोल है, कैसे हमारी किस्मत का कनेक्शन होता है नक्षत्रों से। अच्छे नक्षत्र में आप अपने अच्छे काम कर सकते हैं, कैसे हमारा व्यवहार, हमारी खूबियां, हमारे गुण नक्षत्रों के वजह से आते हैं, कैसे हमारा भाग्य उदय होगा नक्षत्रों के वजह से। जानिए अपने आप को। इस वीडियो में आज सारी बातें बताऊंगा कि नक्षत्र क्या होते हैं और कौन-कौन से नक्षत्र शुभ होते हैं, कौन से अशुभ होते हैं और कौन से मध्यम होते हैं। आपको बताऊंगा ताकि आप जान सकें कि अच्छे और बुरे नक्षत्र क्या होते हैं। आपको ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा जब आप अपने शुभ काम को शुभ नक्षत्र में करेंगे, जैसे घर बनाना, गाड़ी खरीदना, तो आपके लिए वो बहुत लाभान्वित होगा। जैसे ही अगर आपको पता चल जाएगा कि वो नक्षत्र अशुभ है तो आप रुक जाएंगे, आप कुछ दिन इंतज़ार करके उस नक्षत्र के बाद। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप जानेंगे नक्षत्रों के बारे में और कब आपको किसी काम को प्रारंभ करना है और कब उसे नहीं करना है। इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप भी अपने जीवन में अच्छे मुहूर्त को जान के शुभ कामों को अच्छे समय पे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप अगर इस चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। पांचक बहुत बार सुना होगा कि पांचक जब भी लगता है तो बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो नहीं करने चाहिए, बहुत अच्छा नहीं माना जाता है पांचक। आपको वीडियोस की सारी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिल सके तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हम अक्सर सुनते हैं कि ग्रह नक्षत्र ठीक नहीं चल रहे हैं या फिर सारा खेल तो ग्रह नक्षत्रों का है, यानी किस्मत को मानने वालों के लिए नक्षत्र बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं। हो भी क्यों ना, वैदिक ज्योतिष शास्त्र तो पूरी तरह ग्रह नक्षत्रों पे ही आधारित है। यह हम सबको पता होता है कि आखिर ये ग्रह नक्षत्र है क्या, इसे पूरी दुनिया में प्रचलित तमाम कैसे इससे जुड़ी है हमारी किस्मत का कनेक्शन। नौ ग्रह का हमारी किस्मत पर पड़ने वाले प्रभावों की चर्चा पहले कर चुके हैं। आज जानने की कोशिश करते हैं कि नक्षत्रों के बारे में कि वैदिक ज्योतिष में नक्षत्रों का सिद्धांत काफी अहम है। ज्योतिष पद्धतियों की तुलना में सबसे ज्यादा सटीक अचूक माना जाता है। आप जानेंगे कि नक्षत्रों से हमारे जीवन में हमारे भाग्य का क्या कनेक्शन है, हमारे जीवन का क्या कनेक्शन है। उससे पहले जानेंगे कि क्या है ये नक्षत्र। दरअसल हम जब अंतरिक्ष विज्ञान या अंतरिक्ष शास्त्र की बात करते हैं तो चंद्रमा या तमाम ग्रहों की गति या चाल से बनने वाले समीकरणों की बात होती है। अंतरिक्ष में चंद्रमा की गति और पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा करने की प्रक्रिया चलती ही रहती है। चंद्रमा पृथ्वी की पूरी परिक्रमा सत्ताईस दशमलव तीन दिनों में करता है और तीन सौ साठ डिग्री की इस परिक्रमा के दौरान सितारों के सत्ताईस समूहों के बीच से गुजरता है। चंद्रमा और सितारों के समूह के इसी तालमेल और संयोग को नक्षत्र कहा जाता है। अब आप समझ गए होंगे कि नक्षत्र है क्या चीज। जिन सत्ताईस नक्षत्रों के समूह के बीच से चंद्रमा गुजरता है वही अलग अलग सत्ताईस नक्षत्रों के नाम से जाने जाते हैं, यानी हमारी पूरी तारामंडल इन्हीं सत्ताईस। अब जानेंगे कौन कौन से हैं सत्ताईस नक्षत्र। अश्विनी नक्षत्र बहुत इंपॉर्टेंट, शुरू पहला नक्षत्र, भरणी नक्षत्र, कृत्तिका नक्षत्र, रोहिणी नक्षत्र, मृगशिरा नक्षत्र, आर्द्रा नक्षत्र सत्ताईस समूहों में बटा हुआ है और चंद्रमा का हर एक राशि चक्र सत्ताईस नक्षत्रों में विभाजित है। किसी भी व्यक्ति के जन्म के समय चंद्रमा जिस भी नक्षत्र में होगा, याद रखिएगा इस बात को, या सितारे के जिस समूह से हो गुजर रहा होगा वही उसका जन्म नक्षत्र माना जाता है और यही उसकी किस्मत की चाबी होती है। तो आपका भी नक्षत्र आप अपनी कुंडली में ऐसे देख सकते हैं। पुनर्वसु नक्षत्र, पुष्य नक्षत्र, आश्लेषा नक्षत्र, मघा नक्षत्र, पूर्वाफाल्गुनी नक्षत्र, उत्तराफाल्गुनी नक्षत्र, हस्ता नक्षत्र, चित्रा नक्षत्र, स्वाति नक्षत्र, विशाखा नक्षत्र, अनुराधा नक्षत्र, ज्येष्ठा नक्षत्र, मूल नक्षत्र, पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र, श्रवण नक्षत्र, घनिष्ठा नक्षत्र, शतभिषा नक्षत्र, पूर्वाभाद्रपद नक्षत्र, उत्तराभाद्रपद नक्षत्र और सबसे आखिरी रेवती नक्षत्र। इन सत्ताईस नक्षत्रों को तीन हिस्से में बांटा गया है। पहला कैटेगरी होती है शुभ नक्षत्र, दूसरी मध्य नक्षत्र और तीसरा अशुभ नक्षत्र। सबसे पहले जानेंगे शुभ नक्षत्रों के बारे में। शुभ नक्षत्र वो होते हैं जिनमें किए गए सभी काम सिद्ध और सफल होते हैं। इनमें पंद्रह नक्षत्रों को माना जाता है, जिसमें सबसे पहले रोहिणी नक्षत्र, अश्विनी नक्षत्र, मृगशिरा, पुष्य, हस्त नक्षत्र, चित्रा नक्षत्र, रेवती, श्रवण, स्वाति, अनुराधा, भाद्रपद, उत्तराषाढ़ा, उत्तर फाल्गुनी, घनिष्ठा और पुनर्वसु नक्षत्र होते हैं। मध्यम नक्षत्र की बात करें तो मध्यम नक्षत्र के तहत वह नक्षत्र आते हैं जिसमें आमतौर पर कोई विशेष या बड़ा काम नहीं करना चाहिए, वो उचित नहीं होता, लेकिन सामान्यतः कामकाज के लिहाज से कोई नुकसान नहीं होता। इसमें जो नक्षत्र आते हैं वो हैं पूर्व फाल्गुनी, पूर्वाषाढ़ा, पूर्व भाद्रपद, विशाखा, ज्येष्ठा, आर्द्रा, मूल और शतभिषा। ये नक्षत्र मध्यमा में आते हैं। अशुभ नक्षत्र की बात करें तो अशुभ नक्षत्र में कोई भी शुभ काम नहीं करना चाहिए, इसके हमेशा बुरे नतीजे होते हैं या काम काज में बाधा जरूर आती ही आती है। इसके तहत जो नक्षत्र आते हैं वो हैं भरणी, कृतिका, माघ और अश्लेषा। इसमें किए हुए काम बहुत खराब माने जाते हैं, जैसे आग लगना, पहाड़ कटने के लिए विस्फोट करना या फिर कोई सैन्य या परमाणु प्रशिक्षण करना आदि। लेकिन एक आम आदमी या जातक के लिए ये नक्षत्र बेहद घातक और नुकसानदेह माने जाते हैं। पाचक बहुत बार सुना होगा कि पाचक जब भी लगता है तो बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो नहीं करने चाहिए, बहुत अच्छा नहीं माना जाता है पाचक, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों के मन में अलग अलग चीज़ें हैं पाचक को लेकर के, लोग कुछ ऐसे ऐसे कार्य हैं जो नहीं करने चाहिए। तो आज हम जानेंगे कि पाचक है क्या और पाचक को हम कैसे समझ सकते हैं, यानी कि पाचक है क्या और पाचक में क्या काम करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। आपने पाचक और गंडमूल नक्षत्र के बारे में भी अक्सर सुना होगा। हमारे घर में बुजुर्ग अक्सर ये कहते हैं कि पाचक लग गया है या पाचक में कोई काम नहीं करना चाहिए, या फिर इस बच्चे में गंडमूल दोष है, गंडमूल की पूजा करानी है आदि इत्यादि। आखिर ये पाचक और गंडमूल का मूल है क्या, पहले जानते हैं पाचक के बारे में। जब चंद्रमा कुंभ और मीन राशि पर होता है तब उस समय को पाचक कहते हैं। इसे शुभ नहीं माना जाता। इस दौरान घनिष्ठा से रेवती तक के जो पांच नक्षत्र होते हैं, घनिष्ठा, शतभिषा, पूर्व भाद्रपद, उत्तर भाद्रपद और रेवती होते हैं। इनमें पांच ये ये सारे पांच नक्षत्र पाचक में आते हैं। इस दौरान आग लगने का खतरा होता है। इस दौरान दक्षिण दिशा में यात्रा नहीं करनी चाहिए, घर की छत नहीं बनवानी चाहिए, पलंग या कोई फर्नीचर भी नहीं बनवाना चाहिए। पाचक में अंतिम संस्कार भी वर्जित माना जाता है। पांचक में ये सारे काम को नहीं करना है, इस बात का विशेष रखिएगा ध्यान। उसी तरह गंडमूल या मूल नक्षत्र को भी बेहद अशुभ माना जाता है। दरअसल नक्षत्रों के अलग अलग स्वभाव होते हैं और मूल नक्षत्र के तहत आने वाले ashwani nakshatra, आश्लेषा नक्षत्र, माघ नक्षत्र, मूल नक्षत्र और रेवती नक्षत्र, तो इन सब को मूल नक्षत्र की श्रेणी में माना जाता है। इन्हें मूल नक्षत्र कहा जाता है। जो लोग इसमें पैदा होते हैं उनका जीवन बेहद उथल पुथल और तनावों से भरा होता है, इसलिए बच्चों के जन्म के सत्ताईस दिन के बाद इसकी पूजा करवाई जाती है और इसके बुरे प्रभावों को ख़त्म किया जाता है। वैदिक ज्योतिष में जब भी हम नक्षत्रों की बात करते हैं, हमें इन पहलुओं को जानना ज़रूरी होता है। साथ ही आपके व्यक्तित्व और स्वभाव का आईना होता है। ये नक्षत्र आप माने या ना माने, लेकिन जिस नक्षत्र में आपका जन्म हुआ है उसका असर कहीं ना कहीं आपके व्यवहार, जीवन शैली और व्यक्तित्व पर ज़रूर पड़ता है। आशा करता हूँ मेरी बताई हुई जानकारी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी, आपके ज्ञान को बहुत ज़्यादा बढ़ाई होगी। और अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए आपसे विदा चाहेंगे। फिर आपसे अगली वीडियो में मिलेंगे जिसमें हम सत्ताईस नक्षत्रों को एक एक करके उसकी डिटेल्स जानेंगे और जानेंगे कि जो व्यक्ति इन नक्षत्रों में पैदा हुए हैं उनके अंदर कैसे गुण होंगे, उनके लिए क्या चीज़ होगा शुभ, उनके लिए क्या चीज़ होगा अशुभ, और उनकी विशेषताओं के बारे में जानेंगे। इसकी हमने पूरी सीरीज़ बनाई है, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। फिर मिलेंगे आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।